हेलो बच्चों, आज हम क्लास ट्वेल्थ का एक टॉपिक जो कि पहले से डिस्कस कर रहे थे, NCERT exercise 5.1 mathematics continuity, इसके बारे में हम बात कर रहे थे और हमने शुरुआत का इसे कंसेप्ट बता दिया है। इस वाले वीडियो में, उस वाले वीडियो का लिंक हम दे देंगे, देख लीजिएगा। उसके बाद हम सिक्स क्वेश्चन तक डिस्कस कर चुके थे। तो हमने बताया था कि भाई किसी भी कर्व की continuity अगर आपको बतानी है कि वो लगातार कर्व कहीं ब्रेक तो नहीं हुआ है, तो दो एक तरीका हमने बताया था कि भाई एक कर्व को ड्रा करिए। अब हर जगह ड्रा करना संभव नहीं है, तो हमने बताया था कि भाई जिस पॉइंट पे आपको continuity बतानी है तो उसके लेफ्ट और राइट में आपको लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit निकालनी पड़ेगी, और अगर दोनों limit एग्जिस्ट करती हैं तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे उस कर्व की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, और अगर तीनों वैल्यू सेम आती हैं तो हम कहेंगे फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो छह क्वेश्चन बता दिए थे, बहुत बेसिक अंदर तक नहीं जाएंगे इसमें, अदरवाइज टाइम बहुत लगेगा, तो आप पुराना वाला वीडियो देख लीजिएगा, उसमें एक कॉन्सेप्ट बताया गया है। ठीक है, हम आगे सेवेंथ क्वेश्चन ऑनवर्ड्स बताने जा रहे हैं। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है। <clears throat> क्वेश्चन कह रहा है कि आप वो पॉइंट निकालिए जहां फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, और पॉइंट दिया नहीं इन्होंने। तो फंक्शन देखो कैसे लिखा हुआ है, f x is equal to, इसकी डेफिनेशन लिखी है mod x plus three if x is less or equal to minus three, minus two x if x is greater than minus three and less than three, और six x plus two if x is greater than or equal to three. देखिए ये कर्व इन तीन पॉइंट पे डिफाइंड है। When x is less than minus three तब फंक्शन की वैल्यू है मॉड एक्स प्लस थ्री, और जब x माइनस थ्री से बड़ा है और प्लस थ्री से छोटा है तब माइनस टू एक्स है, और जब थ्री से बड़ा या बराबर है तब सिक्स एक्स प्लस टू है। और कह रहे हैं आप वो पॉइंट बताइए जिसमें फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। डिसकंटिन्यूअस का मतलब ये हुआ कि इसका जब ग्राफ खींचेंगे इसका, इसका या इसका, किसी का, तो एक ऐसा पॉइंट होगा जिस पर ग्राफ जो कर्व बनेगा वो ब्रेक हो जाएगा, यानी वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो अब पॉइंट कौन सा मानी, पॉइंट दिया नहीं उन्होंने। तो अगर आप माइनस थ्री पे चेक कर लो और थ्री पे चेक कर लो तो नंबर आपको मिल जाएंगे, लेकिन सीबीएसई बोर्ड यहां पर नंबर काट देता है। कुछ बोर्ड्स इंस्ट्रक्शन दे देते हैं कि पॉइंट इज नॉट गिवन। तो हमने मान लिया कि let A be the point, सिक्स क्वेश्चन हमने बिल्कुल डिटेल में बताया इसी प्रकार से। बी द पॉइंट, इस पॉइंट पे हम डिस्कस करेंगे। ये पॉइंट कैसा है? एक तो पॉइंट माइनस थ्री से छोटा है, ठीक है, यानी पहले फर्स्ट केस यहां पर हम डिस्कस करेंगे जब a is less than minus three होगा, माइनस थ्री से छोटा, कितना छोटा, यानी माइनस थ्री फिर और छोटा, माइनस फोर फिर और छोटा, माइनस फाइव और भी छोटा, तो यानी कि माइनस थ्री से लेकर के माइनस इंफिनिटी तक। एक तो ये केस हम डिस्कस करेंगे ओपन इंटरवल, ठीक। इसके बाद सेकेंड केस हम लेंगे जब a की वैल्यू माइनस थ्री के बराबर होगी, यानी इस पॉइंट पे डिस्कस करेंगे। थर्ड केस हम लेंगे जब a की वैल्यू माइनस थ्री से बड़ी होगी और थ्री से छोटी होगी। और फोर्थ केस हम लेंगे जब a की वैल्यू थ्री के से बड़ी होगी, यानी थ्री से लेकर के इनफाइनाइट तक हम डिस्कस करेंगे, यानी माइनस इन्फिनिटी से लेकर के प्लस इन्फिनिटी तक हर पॉइंट पे हम इसको डिस्कस करने जा रहे हैं कि फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। देखिए हर क्वेश्चन मैं डिस्कस नहीं करूंगा, कुछ क्वेश्चन आपको अपने आप लगाने पड़ेंगे, तो जब तक फंडामेंटल नहीं क्लियर होगा तब तक आप क्वेश्चन नहीं लगा सकते, क्योंकि continuity और limit दो में एक बड़ी खासियत है कि उस क्वेश्चन को लगाया कैसे जाए। थोड़ी टेक्निकल वो चीज है। देखिए ध्यान से, हम फर्स्ट केस लेके चल रहे हैं, a is less than minus three. देखिए फर्स्ट केस में हम continuity चेक करने जा रहे हैं when a is less than minus three, a is less than minus three। देखो लेस देन माइनस थ्री ये वाला फंक्शन है, तो हम जो भी वैल्यू रखेंगे वो सब इसी में रखेंगे, ठीक है। तो हमने क्या बताया था कि पहले आपको लेफ्ट हैंड limit निकालनी पड़ेगी इस पॉइंट पे। क्या तरीका था, limit x टेंड्स टू, एक second, minus three minus f x, यानी माइनस थ्री से छोटा, कितना छोटा, f minus three minus h. H क्या है, वेरी स्मॉल। भाई हमने क्या बताया था कि माइनस थ्री पे आप पर्टिकुलरली उसकी वैल्यू नहीं निकाल सकते limit में, आपको उसके इर्द गिर्द निकालना पड़ेगा। तो h is what, h is very small, तो limit h tends to zero. इसके पहले का वीडियो जरूर देख लेना, अदरवाइज क्वेश्चन समझ में नहीं आएंगे, क्योंकि बहुत डिटेल में हमने वहां बताया है, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आप x के क्या रखेंगे, माइनस थ्री माइनस एच कहां रखेंगे, यहीं पर रखेंगे हम। तो क्या हो जाएगा, limit h tends to zero mod minus three minus h plus three. हमने जानबूझ के मॉड नहीं खोला है, क्योंकि मॉड खोलने पे एक और केस आ जाता तो दिक्कत होती। देखिए अब h को रख दो जीरो, तो ये क्या आएगा, minus three mod plus three, और ये थ्री होता है, थ्री प्लस थ्री, तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, सिक्स, ठीक है।
अब क्या करेंगे, अब राइट हैंड limit निकालेंगे। आप आगे निकालेंगे, हम इसी में लिखे दे रहे राइट हैंड limit. राइट में क्या होता है, माइनस थ्री से थोड़ा सा बाद में वैल्यू, तो माइनस थ्री प्लस लिखेंगे, माइनस थ्री प्लस एच लिखेंगे, माइनस थ्री प्लस एच लिखेंगे, तो यहां फिर वैल्यू सिक्स आएगी, तो राइट हैंड limit की वैल्यू भी क्या आ गई, सिक्स आ गई। अब क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू निकालते हैं, यानी एफ माइनस थ्री निकालते हैं। तो क्या आएगा, रखो यहां पर mod minus three plus three, तो three plus three is equal to six. यानी आपने क्या देखा कि left hand limit, right hand limit और इस पर्टिकुलर की वैल्यू आप माइनस थ्री ना लिखें, सॉरी मैं गलत लिख गया, ए पॉइंट लिखिए आप, ठीक है, हर जगह ए कर दीजिएगा, ए कर दीजिएगा, ये दोबारा कर दीजिए इस क्वेश्चन को, लिख लीजिएगा ए, ए यहां पर होगा क्योंकि हम पॉइंट ए लेके चल रहे हैं, ए यहां लिखेंगे तो ये आपका माइनस ए हो जाएगा, तो ये ए प्लस थ्री आएगा, ठीक। और यहां भी आप माइनस यानी ए लिखेंगे आप यहां, तो यहां ए हो जाएगा तो ए प्लस थ्री आएगा, सिक्स नहीं आएगा। मैं ए पॉइंट लेके चल रहा हूं, ठीक है। यही राइट में भी लिखेंगे, यहां थ्री ना लिखिए आप, x tends to A minus वहां लिखेंगे और ए प्लस यहां लिखेंगे, ठीक है। ये माइनस ए नहीं है, ए है, ठीक है, ये ए है, ये ए है, ए है, माइनस नहीं है, गलत हो गया, वो माइनस ही लिख गया। ए पॉइंट पे आप डिस्कस कर रहे हैं, तो इस प्रकार से आपने ए पॉइंट पे डिस्कस किया। हाँ, वो पॉइंट जो ए था वो माइनस थ्री से छोटा था। अब हम पॉइंट लेके चल रहे हैं माइनस थ्री, इस माइनस थ्री पे डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा। सेकेंड केस, आप लोग सोच रहे होंगे कि माइनस थ्री क्यों ले रहा है व्यक्ति, लेकिन अब दिक्कत है वहां से आप बोल नहीं सकते और यहां से हम सुन नहीं सकते, इसलिए गलती हो गई। सेकेंड केस में x की वैल्यू हम क्या लेके चल रहे हैं, माइनस थ्री। अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आ गए। <coughs> तो लेफ्ट हैंड limit ये जो पहले हमने बताया ये एक्चुअली में ये वाला होना चाहिए, लेकिन यहां थोड़ा चेंज होगा। क्या लिखेंगे, limit x tends to minus three minus f x, यानी माइनस थ्री से थोड़ा सा पहले फंक्शन की वैल्यू निकालने जा रहे हैं, तो आएगा f minus three minus h, और h क्या है, very small, limit h tends to zero. कहां रखेंगे x की वैल्यू, जिसमें x माइनस थ्री से छोटा हो, ये यहां छोटा है तो यहां लिखेंगे, तो क्या आएगा आपका mod minus three minus h plus three, और h is what, h is very small, limit h tends to zero, limit रख दो तो आएगा minus three mod plus three is equal to six. तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई, सिक्स, ठीक है। अब आते हैं राइट हैंड limit में।
राइट हैंड limit अब इसमें नहीं रखेंगे इसलिए हम यहां नहीं लिख रहे, क्या लिखेंगे? Limit x tends to minus three plus f x, यानी माइनस थ्री से थोड़ा सा बाद में फंक्शन की वैल्यू निकालेंगे तो क्या लिखेंगे इसमें? F minus three plus h, और h क्या है? H is very small, तो limit h tends to zero. तो x को क्या रखेंगे आप? माइनस थ्री प्लस एच। कहां रखेंगे? जहां फंक्शन माइनस थ्री से बड़ा हो, यहां माइनस थ्री से बड़ा है तो यहां रखिए वैल्यू, तो लिखेंगे limit h tends to zero minus two minus three plus h. H को रखो जीरो, वैल्यू क्या आ गई? वैल्यू यहां भी सिक्स आ गई, तो राइट हैंड limit की वैल्यू भी सिक्स है। अब क्या करेंगे? अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालिए, f माइनस थ्री डायरेक्ट रख दो, कहां रखोगे? जहां फंक्शन माइनस थ्री के बराबर है, ये माइनस थ्री के बराबर है, ठीक है, यहां पर तो क्या आएगा? Mod minus three plus three is equal to three plus three is equal to six, यहां भी वैल्यू सेम आ गई। तो अब क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे f minus three minus h is equal to f minus three plus h is equal to f minus three, so it is continuous, it is continuous at x is equal to minus three, इस पर कंटिन्यूअस है। अब चेक तो डिसकंटिन्यूटी करनी है और हमको तो मालूम नहीं, हम तो हर पॉइंट पे डिस्कस करना पड़ेगा। अब हम चलते हैं थ्री पे डिस्कस करने जा रहे हैं, यानी माइनस थ्री से बड़ा और थ्री से छोटा। तो अब continuity चेक करने जा रहे हैं at x is equal to three. Third case three पे आते हैं। लेफ्ट हैंड limit क्या लिखेंगे? तरीका वही है, limit x tends to three plus f x या three minus f x, left hand limit है, थ्री से थोड़ा सा पहले, कितना पहले? F three minus h, h is what? H is very small, limit h tends to zero. तो जहां x है वहां क्या लिखेंगे? थ्री माइनस एच। कहां लिखेंगे? जहां पर फंक्शन थ्री से छोटा हो, यहां थ्री से छोटा है ये, तो यहां लिखेंगे आप limit h tends to zero minus two three minus h, और जब h, h की वैल्यू रखेंगे तो ये वैल्यू आएगी माइनस सिक्स। लेफ्ट हैंड limit कितनी आ गई? माइनस सिक्स। अब निकालिए राइट हैंड limit, ये इसी में लिखेंगे आगे राइट हैंड limit, ये माइनस सिक्स है, याद रखिएगा। राइट हैंड limit कैसे लिखेंगे? Limit x tends to three plus f x, three से थोड़ा सा बाद में f three plus h, h is what? H is very small, limit h tends to zero. कहां रखेंगे x की वैल्यू? जहां पर फंक्शन थ्री से बड़ा हो या थ्री से बड़ा है, यहां रखेंगे, तो आएगा limit h tends to zero six three plus h plus two, limit रखो तो सिक्स थ्री जा एटीन टू ट्वेंटी, ये आ गया ट्वेंटी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट सेम नहीं है तो फंक्शन अपने आप डिसकंटिन्यूअस हो गया। तो ये डिसकंटिन्यूअस पहले हो गया, लेकिन फिर भी हम उस पर्टिकुलर पॉइंट पे पहुंच जाए जरा, डायरेक्ट थ्री रख दो उठा करके, कहां रखोगे, जहां फंक्शन थ्री के बराबर है यहीं पर रख दो। तो सिक्स थ्री जा eighteen plus twenty, two is equal to twenty. तो आपने देखा कि as f three minus h equal नहीं है एफ थ्री के, लेकिन ये इक्वल है एफ थ्री प्लस एच के। तो आप लिखेंगे कि चूंकि यहां पे इनइक्वलिटी है, इक्वल नहीं है, सो अपने आप डिसकंटिन्यूअस हो गया। लेकिन आप चाहे तो लिख सकते हैं कि ये राइट कंटिन्यूअस है, ठीक है, यहां नहीं लिखेंगे इंटर लेवल पे, लेकिन अगर आपसे कही दिया जाए कि राइट कंटिन्यूअस दिखाओ तो राइट हैंड साइड से कंटिन्यूअस है, अदरवाइज इसको डिसकंटिन्यूअस लिखेंगे। तो ये तो केस हो गया थ्री पे हमने चेक किया। अब हम फोर्थ केस लेके चलेंगे कि जब फंक्शन थ्री से बड़ा होगा तो फोर्थ केस होगा, सभी केस दिखाने पड़ेंगे। तो डिसकंटिन्यूटी का पॉइंट तो आपने प्रूफ कर दिया कि भाई थ्री पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है, लेकिन थ्री से आगे डिसकंटिन्यूअस है कि नहीं हमको नहीं मालूम। तो फोर्थ केस लेके चलेंगे, फोर्थ केस, सभी केसेस लेने पड़ेंगे when x is great, a is greater than three। लिखेंगे ए ही हम बार बार, वो गलती से वहां माइनस थ्री लिख गए थे, लिखेंगे ए ही, लेकिन दिमाग में रखेंगे कि ए थ्री से बड़ा है, तो जो भी वैल्यू रखी जाएगी वो ये चूंकि ग्रेटर देन थ्री है यहीं पे रखी जाएगी। ओके, तो लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे, कैसे लिखेंगे, limit x tends to a minus f x, यानी f a minus h limit h tends to zero. X को क्या रखेंगे आप, ए माइनस एच, कहां रखेंगे, सब इसी में रखेंगे। तो ये आएगा आपका limit h tends to zero six a minus h plus two, h को रख दो जीरो तो वैल्यू क्या आएगी, सिक्स ए प्लस टू। तो ये तो लेफ्ट हैंड लिमिट आ गया। जब हम राइट हैंड लिमिट निकालेंगे आगे चल के तो यहां पर ए प्लस लिखेंगे, यहां ए प्लस, यहां ए प्लस, यहां फिर वही आएगी वैल्यू। और जब एफ ए डायरेक्ट लिखेंगे तब भी सिक्स ए प्लस टू आएगा। तो आप लिखेंगे as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h, so function is continuous at x is equal to a where a is greater than three. तो आपने देखा कि माइनस थ्री से छोटी वैल्यू पे माइनस इंफिनिटी तक फंक्शन कंटिन्यूअस था, माइनस थ्री पे भी कंटिन्यूअस है, थ्री पे डिसकंटिन्यूटी आ गई और थ्री से बड़ी वैल्यू पे भी continuity है। तो आपको डिसकंटिन्यूटी दिखानी है, लेकिन सब दिखाने के बाद आप लिखेंगे कि फंक्शन थ्री पे डिसकंटिन्यूअस है। तो ये तरीका होता है हर पॉइंट पे इसको डिस्कस करने का, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन अपने आप करेंगे, नाइन्थ हम बता रहे हैं, रेंडमली बता रहे हैं, क्वेश्चन का मेथड सबका सेम है, क्योंकि एट्थ और नाइन्थ कुछ हद तक सेम तरीके से लिखे हुए हैं, तो इसलिए आप एट्थ देख लीजिए, अगर आपको लग रहा है तो एट्थ देख लीजिएगा, नाइन्थ अपने आप कर लीजिएगा। देखिए ध्यान से, एट्थ क्वेश्चन, इसमें फंक्शन की जो वैल्यू लिखी है f x is equal to, लिखा है mod x upon x, mod x upon x when x is not equal to zero और it is zero when x is equal to zero. ये आपको डिसकंटिन्यूटी चेक करनी है, पॉइंट इज नॉट गिवन। तो हम क्या करेंगे, जीरो से छोटी वैल्यू पे, फिर जीरो पे, फिर जीरो से बड़ी वैल्यू पे, इसमें फंक्शन हम चेक करेंगे। लेकिन ग्रेटर लेस दिया नहीं है तो आप जीरो पे ही चेक कर लो, ठीक है। तो at x is equal to zero हम लिखते हैं, या x is equal to a when x is greater than a zero और x is less than zero. दोनों ही केसेस में फंक्शन जीरो के बराबर नहीं है, तो दोनों में यही पे वैल्यू रखनी पड़ेगी, ठीक है। और इक्वल टू पे आप लिख नहीं सकते, तो ऐसा करिए आप जीरो पे ही केवल चेक कर लीजिए। At x is equal to zero हम continuity चेक करने जा रहे हैं। At x is equal to zero, तरीका वही है, लेफ्ट हैंड limit कैसे लिखेंगे, limit हम मॉड को खोल नहीं रहे जानबूझ के यहाँ पर, limit x tends to zero minus f x, मतलब जीरो पॉइंट पे अगर आपको पहुंचना है, हमने बताया था limit में कि आप एग्जैक्ट जीरो पॉइंट पे नहीं पहुंच सकते, तो जीरो से थोड़ा सा पहले आप उस पॉइंट पे पहुंचेंगे तो आएगा f zero minus h. H क्या है, h is very small, limit h tends to zero, ठीक है। एक्स को क्या रखेंगे आप, जीरो माइनस एच, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन जीरो से छोटा हो। अब आप कहेंगे साहब जीरो से छोटा तो दिया नहीं है, मतलब जीरो के बराबर ना हो, छोटा हो बड़ा कुछ भी हो, बराबर ना हो, यहां बराबर नहीं है तो बराबर नहीं है तो या तो ये छोटा रहा होगा या तो बड़ा रहा होगा, तो यानी यही रख देंगे हम। तो क्या आएगा, limit h tends to zero mod zero minus h upon zero minus h. अभी limit नहीं रख सकते क्योंकि जीरो अपान जीरो आ जाएगा, इसको खोलेंगे तो आएगा limit h tends to zero h upon minus h. Left hand limit की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन। पहले ही दिख रहा है कि लेफ्ट हैंड limit और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू तो बराबर नहीं है, तो भयंकर रूप से डिसकंटिन्यूअस है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अपना और आगे बढ़ते हैं। फिर हम अगले स्टेप में क्या निकालेंगे, राइट हैंड limit. तो यहां जीरो प्लस, यहां जीरो प्लस, यहां जीरो प्लस, यहां पे फिर प्लस आएगा, फिर वैल्यू, यहां जीरो प्लस, तो यहां पर वैल्यू क्या आएगी, प्लस वन आएगी। और उस पर्टिकुलर वैल्यू पे क्या आ रही है वैल्यू, जीरो आ रही है। तो आप लिखेंगे as F zero minus h is not equal to f zero plus h is not equal to f zero, so it is भयंकर रूप से डिसकंटिन्यूअस, ना तो लेफ्ट कंटिन्यूअस ना तो राइट कंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस। अब भयंकर रूप से मत लिखिए यार, डिसकंटिन्यूअस। नाइन्थ क्वेश्चन लगभग सेम है, उसमें उन्होंने केवल x अपान मॉड x लिखा, यहां वन लिख दिया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, सेम मेथड से आप जीरो पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। टेंथ क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत जरूरी है और बाई चांस की बात है कि NCERT की इस एक्सरसाइज में कुछ क्वेश्चन हैं, अदरवाइज NCERT तो क्वेश्चंस के नाम पे टोटे पड़े हुए हैं। देखिए इसका टेंथ क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं और आपसे कहा है इन्होंने कि अब डिसकंटिन्यूटी यहां चेक करनी है, अभी डिसकंटिन्यूटी चल रही है। Tenth question, f x is given x plus one when x is greater or equal to 1 और it is x square plus 1 when x is less than 1. Point is not given. तो अब यहां पर आपको पॉइंट ए मानना पड़ेगा और एक ए जो 1 से बड़ा होगा कहां तक जाएगा, वो इंफिनिटी तक जाएगा, और एक ए जो 1 से छोटा होगा, छोटा कहां तक जाएगा, माइनस इंफिनिटी पर जाएगा। तो हम यहां मान लेंगे let x is equal to a be the point, be the point at which we discuss the continuity and discontinuity of this function. इस पॉइंट पे हम डिसकंटिन्यूटी या continuity चेक करने जा रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट केस यहां लेंगे, first case I will take when x is less than 1। कितना लेस, बहुत है लेस, और लेस, लेस है लेस, कहां तक लेस, माइनस इंफिनिटी तक। यानी कि ये जो इंटरवल आएगा माइनस इंफिनिटी से लेकर के 1 तक, माइनस इंफिनिटी भी नहीं लेना है, 1 भी नहीं लेना है, तो ओपन इंटरवल आपको याद होगा ओपन और क्लोज इंटरवल बताए गए थे। जब आप ये ब्रैकेट लगा देते हैं तो ये पॉइंट ले लेते हैं आप, ये वाला पॉइंट अब लिया जा रहा है, और जब ये ब्रैकेट लगा देते हैं तो ये पॉइंट छोड़ दिया जाता है, ठीक है। सेकेंड केस हम लिखेंगे कि व्हेन ए ले लीजिए, ए लिखिए, a is equal to one, one पे करेंगे, और थर्ड केस हम लिखेंगे कि जब a ग्रेटर देन 1 है, यानी कहां तक जाएगा, 1 से लेकर के इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है। यानी कि माइनस इन्फिनिटी से लेकर के प्लस इन्फिनिटी तक पूरा इलाका हमको चेक करना है कि फंक्शन कहां कहां डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। तो हम फर्स्ट केस लेके चल रहे हैं when x is less than 1। सबका मेथड सेम है, बिल्कुल सिमिलर मेथड से आप लगाएंगे, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे। फर्स्ट केस हम लेके चल रहे हैं When a, चूंकि ए पॉइंट हम मान चुके हैं लेस देन वन, अब चूंकि ये लेस देन वन है यानी x is equal to a और a क्या है, लेस देन वन है, तो चूंकि लेस देन वन ये है तो हमको जो भी वैल्यू रखनी है वो यहीं पे रखनी है, क्योंकि हम इसी के इर्द गिर्द रहेंगे। वन से छोटा है, बहुत छोटा है या थोड़ा बहुत चेंज करेंगे तो बहुत इसी पे सब वैल्यू रखेंगे। क्या लिखेंगे पहले, लेफ्ट हैंड limit. क्या तरीका होता है, limit x tends to one नहीं लिखेंगे, गलती से वहां पर हम थ्री लिख गए थे, ए लिखेंगे, ए माइनस एफ एक्स, लेकिन दिमाग में ये रखेंगे कि a is what, a is less than one, very close उसके रहेगा वैल्यू। तो यहां क्या लिखेंगे एक्स जगह, ए माइनस एच, और एच क्या है, very small, limit h tends to zero. कहां रखेंगे इसको, जहां पर फंक्शन वन से छोटा है यहां रखेंगे, तो आएगा ए माइनस एच का whole square plus one limit h tends to zero, और जब वैल्यू रखेंगे क्या आएगा, a square plus one, h हो गया जीरो, ठीक है। अब a minus zero whole square मत खोलना शुरू कर देना, वो यही वैल्यू आएगी। अब क्या निकालेंगे, right hand limit. Right hand limit में यहां प्लस लिखेंगे, यहां प्लस लिखेंगे, यहां प्लस लिखेंगे, फिर यही वैल्यू आएगी। अब आप इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालेंगे ए पे, वही यहां, यहां पे रखेंगे ए स्क्वायर प्लस वन। तो आपने क्या देखा कि as f a plus h is equal to f a minus h is equal to f a, so function is continuous at x is equal to a and where a is what, a is less than one, ठीक है। अब हम थर्ड केस लेके चल रहे हैं, इसी में चूंकि चेक करना है, थर्ड केस लेके चल रहे हैं। थर्ड केस जब a ग्रेटर देन वन है तो ग्रेटर देन वन में हमको इस पॉइंट पे सब चेक करना है। तो जब राइट हैंड limit लिखोगे, a प्लस लिखोगे तो यहां रखोगे a प्लस एच, स्क्वायर नहीं आएगा, प्लस वन यानी a प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। और जब आप लेफ्ट हैंड limit निकालोगे इसमें तो यहां a माइनस हो जाएगा, यहां a माइनस एच हो जाएगा, यहां a माइनस एच हो जाएगा, वैल्यू फिर भी a प्लस वन आएगी और एफ ए की वैल्यू a प्लस वन आएगी। तो आप लिखेंगे f a plus h is equal to f a minus h is equal to f a, और वैल्यू क्या है, a plus one. So function is continuous at x is equal to a where a is greater than one. ये थर्ड केस है, चूंकि बहुत कटिंग नहीं करनी थी हमको इसलिए हमने कर दिया। अब सेकेंड केस लेके चलते हैं, हम वन पे चेक करने जा रहे हैं, क्योंकि डिसकंटिन्यूटी, डिसकंटिन्यूटी कहीं तो है, तो at x is equal to one ये सेकेंड केस है। थर्ड केस हमने पहले बता दिया है आपको, अरे उसको ही सेकेंड केस मान सकते हो, ये थर्ड केस मान लो, क्या फर्क पड़ता है। At x is equal to one, one पे चेक करने जा रहे हैं। जब लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे तो कैसे लिखेंगे, limit x tends to one minus f x, one से थोड़ा सा पहले limit का कंसेप्ट इलेवेंथ में पढ़ा है और हमने इसके पहले वाले वीडियो में बहुत डिटेल में उसको बताया है, उसको देख लीजिएगा। F one minus h where h is what, h tends to 0। X की जगह क्या रखेंगे, 1 माइनस एच। कहां रखेंगे, जहां फंक्शन 1 से छोटा है। कहां छोटा है, यहां छोटा है, तो यहां रख दीजिएगा। तो limit h tends to 0 1 minus h का होल स्क्वायर प्लस 1, तो h को रखोगे 0 तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, 2। तो लेफ्ट हैंड limit क्या आ गई, 2। ठीक, अब निकालेंगे राइट हैंड limit, यानी 1 प्लस 1 प्लस कहां रखेंगे, जहां फंक्शन 1 से बड़ा है। कहां बड़ा है, यहां बड़ा है, तो 1 प्लस एच प्लस 1, इसकी वैल्यू भी क्या आएगी, 2। अब एफ वन निकालिए, पर्टिकुलर 1 रखिए, तो यहां भी 2, तो आप लिखेंगे as f one minus h is equal to f one plus h is equal to f1, so it is continuous at x equal to 2, so it is continuous for at every point. There is no point at which it is discontinuous. यहां पर कोई ऐसा पॉइंट नहीं है जहां ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो। इलेवेंथ क्वेश्चन अपने आप करिएगा, उसमें 2 पे चेक करना है, तो पहले 2 से छोटे पे चेक करेंगे, फिर 2 से बड़े पे भी करेंगे और उस पर्टिकुलर 2 पे भी करेंगे। इलेवेंथ अपने आप करिएगा। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिएगा, ट्वेल्थ भी लगभग सेम है। अब आप कहेंगे सब अपने आप ही करिएगा तो आप क्या बता रहे हो, तो बताए दे रहे, ठीक है। ट्वेल्थ देख लीजिएगा, ट्वेल्थ क्वेश्चन, इलेवेंथ अपने आप कर लीजिएगा, बहुत इजी है। अगर आप ध्यान से इन क्वेश्चंस को कर लिए तो ट्वेल्थ इजी है, और नहीं किए तो नहीं इजी है। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिएगा, f x is equal to, अच्छा एक चीज और भाई, हम कर तो रहे हैं क्योंकि यहां पर वर्क करने के बाद रब कर दिया जाता है। अब कहीं पर गलती से माइनस से प्लस लिख गए तो हमने बोला माइनस लिख गए प्लस, तो वो आप चेक कर लीजिएगा। कभी-कभी ऐसा हो जाता है, क्योंकि कॉपी में लगा हो तो चेक कर लिया जाता है, बोर्ड पे जो लिखा हो और वीडियो में रिकॉर्ड हो गया, अब वो वीडियो में चेक करके उसको एडिट नहीं किया जा सकता, इसलिए उसको चेक कर लीजिए करिए। एफ एक्स की वैल्यू है x to power ten minus one, where x is, if x is less or equal to 1, what is x square if x is greater than 1। और कह रहे हैं पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी चेक करिए, तो अब point is not given, point नहीं गिवन है, तो हमको 1 से बड़ी वैल्यू भी लेनी है, 1 से छोटी भी लेनी है और 1 के बराबर भी लेनी है। तो हमने वही बात जैसे पीछे कर रहे थे, let, let x is equal to a be the point. जो पॉइंट हमने माना है वो क्या माना है, x is equal to a माना है। <coughs> तो फर्स्ट केस यहां पर आएगा when x is equal to a less than 1 लिखेंगे, कितना लेस, यानी माइनस इंफिनिटी से लेकर के 1 तक, ठीक। सेकेंड केस हम मानेंगे at x is equal to 1, और थर्ड केस हम मानेंगे x is greater than one यानी वन से लेकर के इन्फिनिटी तक। तो अगर आप ध्यान से देखें माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक सभी पॉइंट आपने ले लिए हैं, यानी आप डिसकंटिन्यूटी पूरे पॉइंट पे चेक कर रहे हैं, तो कोई ऐसा पॉइंट आपने छोड़ा नहीं है जहां आप चेक ना कर रहे हो, ठीक है। ये ध्यान रखिए, सीबीएसई बहुत ही माइन्यूट कॉपी चेक करता है, लेकिन पीछे एक दो सालों में ऐसा हुआ है कि जिस लड़के के बहुत कम नंबर दिए गए हैं वो स्क्रूटनी की गई है तो बहुत ज़्यादा नंबर उसके आए हैं। तो ये टीचर्स कवर कर रहे हैं थोड़ा सा, तो आप कोई भी स्टेप मत छोड़ें, क्योंकि वैसे तो नहीं करना चाहिए, हम लोग किसी और बोर्ड को बिलोंग करते हैं लेकिन बहुत माइन्यूट चेक करते हैं, लेकिन फिर भी कभी बच्चे का अहित नहीं होना चाहिए। अगर बच्चे ने कहीं टू प्लस टू लिखा है, फंडामेंटल मालूम है, तो that's the number should be there, ठीक है। अब फर्स्ट केस हम लेके चल रहे हैं, first case, first case at x is equal to a where a is less than 1। तो लेस देन चूंकि यहां पर है तो हम सब कुछ इसी में लिखेंगे, ठीक है। तो जब लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे आप तो आएगा limit x tends to a लिखेंगे हम, बार बार कहते हैं क्योंकि एक में गलती हो गई है लिखने में, f a minus h limit h tends to zero. X को क्या रखेंगे, ए माइनस एच, कहां रखेंगे, फंक्शन चूंकि पहले से वन से छोटा है तो सब इसी में रखना है, तो ये हो जाएगा limit h tends to zero a minus h की पावर टेन माइनस वन। अब आप कहेंगे साहब यहां रख दे वैल्यू, अरे भाई रुक जाओ, इसको ओपन करोगे तो हालत खराब हो जाएगी, जीरो है, a minus zero means a, तो ये हो जाएगा a to power ten minus one, तो ये तो हो गई left hand limit, right, right मतलब ये राइट। फिर लिखे निकालेंगे राइट हैंड limit, तो a plus a plus a plus, ये फिर वही वैल्यू आएगी। फिर आप इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालेंगे तब भी वही वैल्यू आएगी, तो आप लिखेंगे as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h. So function is continuous at x is equal to a and its value is a to power ten minus one. ये continuity हो गया, कंटिन्यूअस हो गया, ठीक। अब हम बात करने जा रहे हैं a is greater than, greater than इसी में कर देते हैं, जल्दी हो जाएगा। थर्ड केस पर लेके चल रहे हैं, सेकंड केस लिख दूं, when a is greater than 1, तो ग्रेटर में राइट हैंड limit क्या लिखेंगे, a plus a plus h कहां रखेंगे, जहां फंक्शन ये बड़ा है, यहां बड़ा है तो a plus h की पावर टू, यहां माइनस वन नहीं होगा, ठीक। और जब वैल्यू निकालेंगे क्या आएगा, a to पावर टू, तो लेफ्ट हैंड limit की वैल्यू क्या आ गई, a to power two, right. अब जब राइट हैंड limit की वैल्यू आ गई, जब लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे तो यहां a minus लिखेंगे, यहां a minus आएगा, यहां a minus आएगा और यहां फिर a square आ जाएगा।
और जब पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालेंगे तब भी वैल्यू ए स्क्वायर आएगी। तो आप लिखेंगे as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h is equal to a square, so function is continuous. तो ग्रेटर देन वन पे भी फंक्शन कैसा है, कंटिन्यूअस है। कंटिन्यूअस का मतलब यह हुआ कि वन से बड़ी वैल्यू जब रखेंगे हम, two three four one, one point one, one point two one, कुछ भी रखें, टू थ्री फोर फाइव कुछ भी रखें, आप यहां रखते जाओ एक्स का मान, तो एफ एक्स मतलब वाई मिलता रहेगा, और कोऑर्डिनेट में अगर एक्स वाई पॉइंट आप लोकेट करें तो कर्व लगातार मिलता रहेगा। आपको ध्यान हो ये पैराबोला दिख रहा है आपको, ठीक है। तो ये फंक्शन कंटिन्यूअस हो गया। अब वन पे चेक करने हम जा रहे हैं at x equal to one, third case. आप यहां थर्ड लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है, पहले लेफ्ट ग्रेटर निकाला फिर लेस निकाला। थर्ड केस निकालने जा रहे हैं, वन पे चेक करने जा रहे हैं at x is equal to one. तो जब लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे वन पे तो कैसे लिखेंगे, limit x tends to one minus f x. लिखने का तरीका वही है। अब हम ए नहीं लिखेंगे हम, बट वो पॉइंट हमको मिल गया है जो ए हम मान रहे थे ग्रेटर देन वन। अब ग्रेटर देन वन तो कुछ भी हो सकता है, टू थ्री फोर फाइव वो पर्टिकुलर नहीं हो सकता, लेकिन वन तो वन ही है ना। तो ये हो जाएगा f one minus h, limit h tends to zero. X को क्या रखेंगे, वन माइनस एच। कहां रखेंगे, जहां फंक्शन वन से छोटा होगा यहां पर रखेंगे। तो यहां पर क्या आएगी value, limit h tends to zero, one minus h की पावर टेन माइनस वन। एच को रखेंगे जीरो तो वन टू पावर टेन, टेन होगा, जी नहीं वन ही होगा, तो वन माइनस वन वैल्यू क्या आ गई, जीरो। ठीक है, अब निकालेंगे राइट हैंड limit. यहीं पे देख लीजिएगा, राइट हैंड में वन प्लस लिखेंगे, यहां वन प्लस लिखेंगे। वन प्लस कहां लिखेंगे, जहां फंक्शन वन से बड़ा होगा यहां रखेंगे, तो वन प्लस एच की पावर टू। तो जब एच को रखेंगे जीरो, वैल्यू क्या आ गई, वन। तो left hand limit is not equal to right hand limit. और जब आप डायरेक्ट इस पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालेंगे वन पे, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन वन के बराबर है यहां रखेंगे, तो ये आ जाएगा one to power ten minus one, ये भी जीरो आएगा। तो आप क्या लिख रहे हैं कि एज ये राइट हैंड limit निकल रही है, as f one minus h is equal to f one but not equal to f one plus h, so function is discontinuous, discontinuous at x equal to one. तो वन पे चेक हो गया कि फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। तो यहां पर तो क्वेश्चन डिसकंटिन्यूटी की बात कर रहा है। अब आगे आपसे कह रहा है कि आप continuity चेक करो कि फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, आपको हर पॉइंट पे डिस्कस करना पड़ेगा। तो तेरह चौदह पंद्रह सेम टाइप के क्वेश्चन है, इसमें हम, अ, फोर्टीन्थ क्वेश्चन पर डिस्कस कर लेते हैं और दो तीन क्वेश्चन आप अपने आप लगा लीजिएगा। है वही चीज भाई, अगर ये सब पॉइंट्स बराबर हो जाते तो हम कहते हैं फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो जहां पर डिसकंटिन्यूअस है वहां लिख देंगे डिसकंटिन्यूअस, जहां पर कंटिन्यूअस वहां पर कंटिन्यूअस। जैसे फोर्टीन क्वेश्चन देखिए, 14, f x is equal to 3 if x is greater or equal to 0 and less or equal to 1, it is 4 if x is greater than 1 and less than 3, it is 5 if x is greater or equal to 3 less or equal to 10. देखो ध्यान से, अब प्रॉब्लम है कि फंक्शन 0 से बड़ा है x की वैल्यू या बराबर है, x 0 से छोटा कहीं नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, तो 0 से बड़ा 1 भी हो सकता है, तो आप 1 पे चेक कर लो, 3 पे चेक कर लो, 10 पे भी नहीं चेक कर सकते, 10 से फंक्शन छोटा है, ठीक है, तो हम at x is equal to 1 check करेंगे और 1 is x is equal to 3 check करेंगे। देखो 1 पे चेक करते हैं, पहले क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड limit. कैसे लिखेंगे, limit x tends to 1 minus f x, यानी f one minus h, limit h tends to 0। अब आप कहेंगे साहब x ढूंढे, 1 से जब फंक्शन छोटा है तो उसकी वैल्यू क्या लिखी हुई है, ऑलरेडी 3 लिखी हुई है, वैल्यू कहीं नहीं रखनी नहीं है आपको, ये वैल्यू ही 3 लिखी हुई है। और जब आप राइट हैंड limit निकालेंगे तो f क्या लिखेंगे, limit x tends to 1 plus f x, यानी कि एफ वन प्लस एच, और limit h tends to 0। कहां रखेंगे, कहीं नहीं रखेंगे। 1 से बड़ी वैल्यू क्या है, 4, तो ऑलरेडी वैल्यू सेम नहीं आई, तो ये कंटिन्यूअस नहीं है, लेकिन फिर भी हम एफ वन पे वैल्यू भी निकाल लेते हैं। 1 पे वैल्यू क्या लिखी हुई, इक्वल टू 1 पे 3, तो आप लिखेंगे कि as f one minus h is equal to f one is not equal to f one plus h, so it is not continuous at x is equal to 1। 1 पे कंटिन्यूअस नहीं है। अब कह रहे हैं continuity चेक करिए तो कंटिन्यूअस नहीं है भाई, डिसकंटिन्यूअस आ रहा है, ठीक है। Continuity चेक करनी है, डिस्कस द continuity, क्वेश्चन है discuss the continuity of the function defined as this, तो ये कंटिन्यूअस नहीं आ रहा। 1 पे चेक कर लिया, आप किस पर आते हैं, 3 पे चेक करते हैं। जब 3 पे चेक करोगे तो यहां 3 माइनस लिखोगे, यहां 3 माइनस एच लिखोगे। जब फंक्शन 3 से छोटा है तो वैल्यू क्या आ रही है, 4, ठीक। जब राइट हैंड करोगे तो यहां 3 प्लस करोगे, यहां 3 प्लस करोगे, और 3 से बड़े पे क्या है वैल्यू, 5। और जब डायरेक्ट यहां पर 3 रखोगे तो इक्वल टू 3 पे क्या आ रही वैल्यू, 5। तो आप क्या देख रहे हैं कि एफ थ्री, एफ थ्री और एफ थ्री प्लस एच ये बराबर आ रहा है, लेकिन एफ थ्री माइनस एच बराबर नहीं आ रहा है।
तो हम कहेंगे ये डिसकंटिन्यूअस है। तो ये function everywhere it is discontinuous, हर जगह ये डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। इसी प्रकार से फिफ्टींथ क्वेश्चन अपने आप कर लीजिएगा, थर्टीन और फिफ्टीन अपने आप कर लीजिएगा। तो ये आपकी एक्सरसाइज continuity की है। इसके बाद डिफरेंशिएबिलिटी चेक की जाएगी। देखिए एक होता है क्वेश्चन लगाना, ठीक है, और एक होता है उसका कंसेप्ट समझना। तो continuity का अगर ग्राफिकल मेथड समझा जाए, क्योंकि जब आप इंजीनियरिंग में जाएंगे तो वहां ग्राफिकल बहुत चलेगा, तो ग्राफिकल समझा जाए तो जहां पर ग्राफ ब्रेक नहीं हो रहा है, लगातार चल रहा है, वो आपका कंटिन्यूअस है। और जहां ग्राफ ब्रेक हो गया कहीं पर, जैसे टेन नाइंटी की वैल्यू इनफाइनाइट होती है, तो 90 के इधर वैल्यू मिलेगी, 90 से जरा सा भी थोड़ा कम कर दोगे आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिलेगी, 90 से बड़ा कर दोगे वैल्यू मिलेगी, लेकिन 90 पे इनफाइनाइट हो जाएगी, तो वो वहां पर कर्व ब्रेक हो जाता है। ओके, तो इस प्रकार से इसको करिएगा। नेक्स्ट टर्म पे नेक्स्ट एक्सरसाइज डिस्कस की जाएगी। इसमें आर डी शर्मा बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, उसको बाद में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.